हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात की जाएगी आपकी संस्कृत की क्लास सेकंड के बारे में। इससे पहले जो क्लास फर्स्ट हो चुकी है वो आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। मैंने सभी सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट बनाई हुई है, आपका कोई भी सब्जेक्ट नहीं छोड़ा हुआ है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ संस्कृत की, देखिए संस्कृत में मैं आपकी तीस में से पंद्रह नंबर की तैयारी करा रहा हूँ। अब आप कहोगे सर पेपर तो तीस नंबर का आता है, संस्कृत का आप पंद्रह की क्यों करा रहे हो? देखो भाई, जो पंद्रह नंबर होते हैं उसमें आपके पंद्रह नंबर में गद्यांश और काव्यांश आते हैं, चाहे आपका हिंदी हो, संस्कृत हो, कोई भी लैंग्वेज हो, तो आपको खुद सोल्व करने पड़ेंगे, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी उनको। उनको करना किस तरीके से है ताकि कम टाइम में आप बिल्कुल पूरा नंबर ले सको, उसकी वीडियो मैंने बनाई हुई है, वो आप लोग जाके देख सकते हो। लेकिन जो बाकी के पंद्रह नंबर है उसमें आता है आपके पेडागोजी के क्वेश्चन आंसर। इन पंद्रह नंबर पे ही मेरा पूरा फोकस है कि इसमें आपके कम से कम बारह तेरह नंबर तक मैं दिलवा सकूं, ठीक है। तो इसलिए जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर होते हैं जो सीटेट के एग्जाम में पूछे गए या पूछे जाने वाले, वो सभी मैं आपको वीडियो में कराता हूं। इससे पहले क्लास फर्स्ट में करा चुका हूं, आज क्लास सेकंड है। साथ ही अगर सारा कंटेंट आपको एक साथ चाहिए तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, इस पर आप मैसेज कर देना, इसमें आपको सभी सब्जेक्ट के नोट्स मिल जाएंगे। इसके अलावा अलग से कुछ कोई बुक परचेज करने की जरूरत नहीं है, सीटेट तो आपका इन्हीं से पढ़कर पास हो जाएगा अच्छे नंबरों से, ठीक है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं अब क्लास को। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसके बाद जितनी भी क्लास आएगी संस्कृत की वो आपको चैनल के थ्रू प्रोवाइड की जा सके, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। लाइक शेयर तो आप अपने आप कर ही देते हो। चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है, भाषा अध्ययन आकलन च विभागीय नाम। कहने का मतलब है कि भाषा अध्ययन और आकलन का विभागीय नाम क्या है। देखिए जो इसका विभागीय नाम है बेसिकली उसका नाम ऑप्शन में दिया हुआ नहीं है, उसका नाम है आपका पोर्टफोलियो। ये नाम लिखते ही आपको समझ में आ गया होगा। सीटेट में ये क्वेश्चन लगभग हर साल रिपीट होता है पोर्टफोलियो के नाम से, चाहे आपकी कोई भी लैंग्वेज हो, चाहे आपका संस्कृत हो, चाहे आपका हिंदी हो, ठीक है। तो जो आंसर इसमें आपका थर्ड है कि छात्रा है कालिके कार्य संग्रह में है या तस्या प्रगतिम दर्शेत, कि मतलब छात्रों के कामों का कार्य संग्रह करना और उसकी प्रगति को देखना, प्रोग्रेस को देखना, ये होता है आपका पोर्टफोलियो या जो आपके क्वेश्चन में आंसर दिया हुआ है, ठीक है। बेसिकली पोर्टफोलियो सबसे ज्यादा आपके क्वेश्चन में दिया होता है या फिर आपके ऑप्शन में दिया होता है, और पोर्टफोलियो के अंदर यही होता है, बच्चे के जो कामों का काम जो होते हैं उनका संग्रह किया जाता है, उनको इकट्ठा किया जाता है, और जो उनकी प्रगति होती है, जो उनकी प्रोग्रेस होती है, उसको देखा जाता है कि भाई बच्चे ने इस महीने में इतनी प्रोग्रेस की, अगले महीने में उससे ज़्यादा की, अगले में उससे ज़्यादा की, उसमें उससे कम की, ठीक है, कि बच्चा किस तरीके से प्रोग्रेस कर रहा है ताकि हम उसको, उसकी गलतियों को ध्यान में रख के उसको सुधार सके, ठीक है। तो इन सभी का रिकॉर्ड कहाँ पर रखा जाता है, पोर्टफोलियो के अंदर रखा जाता है। आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पोर्टफोलियो का, आपके लगभग हर साल सीटेट में आता है। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट आपका छात्र केंद्रिता कक्षा इत्यनेन का है अभिप्राय, कि मतलब छात्र केंद्रित कक्षा का क्या अभिप्राय है। देखिए छात्र केंद्रित कक्षा या बाल केंद्रित कक्षा, चाइल्ड सेंटर्ड क्लासरूम, इसके अलग अलग नाम से एग्जामिनर आपसे पूछ लेता है। तो चाइल्ड सेंटर्ड क्लासरूम वो होती है जहां पर विभिन्न गतिविधि भी है छात्र पठन पाठन प्रक्रिया, मतलब जहां पर छात्रों को विभिन्न गतिविधियों के माध्यम से आपके पठन और पाठन की प्रक्रिया कराई जाती है, वो होती है आपकी छात्र केंद्रित कक्षा। जैसा आपका ऑप्शन इसमें आपको फर्स्ट दिया हुआ है कि सक्रिय छात्रा और निश्चय निश्चेष्ट अध्यापक, भाई जिस भी ऑप्शन में आपको ये खाली एक सक्रिय मिले दूसरा निष्क्रिय मिले, उस ऑप्शन को देखते गलत काट देना। दोनों का सक्रिय होना बहुत जरूरी है, चाहे अध्यापक हो चाहे स्टूडेंट हो। जब तक दोनों सक्रिय नहीं होंगे, दोनों एक्टिव नहीं बनेंगे, तब तक कोई मतलब ना तो समझा पाएंगे और ना ही बच्चे समझ पाएंगे, इसलिए दोनों का सक्रिय होना बहुत जरूरी है। जैसे ऑप्शन इसमें सेकंड दिया हुआ है कि छात्रा है कक्षा है केंद्रीय उपविशंते, कि मतलब छात्र को एक सेंटर्ड में बैठा दो। भाई छात्र को सेंटर्ड में नहीं बैठाना, सेंटर्ड में बच्चा होता है, जितनी भी आपकी शिक्षण व्यवस्था है उसके बीच में सेंटर्ड है। जो भी जो आप पॉलिसीज बना रहे हो वो बच्चे के अकॉर्डिंग आपको बनानी है, उसी के लिए आपको इंप्लीमेंटेशन करनी है जितनी भी आपको पॉलिसीज बनानी है, ठीक है। अगर बच्चे के लिए वो हितकर साबित नहीं है तो आपकी सारी शिक्षण व्यवस्था फेल है, ठीक है। तो एक बात ध्यान रख लीजिए, बच्चा सेंटर्ड में है, बच्चे के इर्द गिर्द सारी चीजें करनी है, ना कि बच्चों को क्लासरूम में सेंटर्ड में बैठा दिया। तो ये भी आपका ऑप्शन गलत हो गया। इस तरीके के अध्यापक से निर्देशन, जहां भी आपको दिख जाए अध्यापक के निर्देशन देने की बात आ जाए, ऑप्शन को देखते गलत काट देना, पूरा ऑप्शन भी मत पढ़ना, ठीक है, क्योंकि अध्यापक खाली निर्देशन दे सके वो नहीं चल सकता। और जहां पर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा ना कि विभिन्न गतिविधि भी है, यानी विभिन्न गतिविधियों के माध्यम से पठन पाठन प्रक्रिया कराई जाए या कोई और भी चीज करी जाए, इस वर्ड को देखते हैं आप ऑप्शन को सही कर देना, ये आपका हमेशा पॉजिटिव होगा जब बच्चों को विभिन्न गतिविधियों के माध्यम से कोई चीज सिखाई जाती है या कराई जाती है, ठीक है। तो आंसर इसमें आपका थर्ड सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था काफी आपका। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं। चतुर्थ कक्षाया है सौम्या नाम बाला पठन समय। कहने का मतलब है कि चौथी कक्षा में फोर्थ क्लास की कोई लड़की है जिसका नाम है आपका सौम्या। वह पठन समय पढ़ते समय क्या करती है, एकम अपरिचितम शब्दम पश्यति, मतलब वह पढ़ते समय किसी एक अपरिचित शब्द को देख लेती है जो उसने अभी तक नहीं देखा हुआ, वो उस शब्द को देखती है। सा तो वह क्या करेगी, तो वह क्या करेगी, देखिए पहला जो ऑप्शन है संदर्भानुसारम अर्थस्य अनुमानम कुर्यात, कि संदर्भ के अनुसार, संदर्भ के अकॉर्डिंग उस शब्द के अर्थ का अनुमान लगाएगी। भाई कोई पढ़ते वक्त कोई एक नया शब्द आ गया, बेसिकली बच्चा क्या हम लोगों के सामने आ जाता है, तो मान लो पढ़ते पढ़ते मान लो हम किसी टॉपिक पर पढ़ रहे हैं और उसमें थोड़ा आइडिया लगा लेते हैं हम, ठीक है, एक अनुमान लगाते हैं कि भाई इसका मीनिंग ये हो जाएगा, तो यही तो अनुमान लगाएंगे, ठीक है। तो आंसर इसमें आपका क्या हो जाएगा, फर्स्ट सही हो जाएगा पहला। अब चलते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट आपका एकलाप द्वारा त्रयाणाम उपकौशलानाम आकलनम क्रियते, कि मतलब एक आलाप द्वारा तीन कौशलों का, तीन कौशलों का आकलन किया जाता है। तो कौन क्या है इसका आंसर? देखिए जो फोर्थ ऑप्शन आपका स्वर लहरी ध्वनि गुण है और गति है, ये आंसर आपका सी हो जाएगा। ये त्रियाणाम को उपकौशल यानी तीन कौशल है आपके, तो आंसर हो जाएगा इसमें फोर, ठीक है। एकालाप मीन्स जहाँ अकेला आदमी अपना आलाप गाता है, गाता रहे, ठीक है, मतलब किसी एक आदमी का अकेले बोलते जाना एकालाप कहलाता है, जहाँ अकेला आदमी अपने आप बोलता जाता है। तो आंसर इसमें हो जाएगा आपका फोर्थ, ठीक है। तीनों को अच्छे तरीके से देख लेना। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट आपका शिक्षक कक्षायां पाठ्य पुस्तकस्य सक्रिय बोधनार्थ प्रेरितुम इच्छति, कि शिक्षक क्लास में पाठ्य पुस्तकों के सक्रिय वेदन हेतु प्रेरित करता है, ठीक है, उनको मोटिवेट करता है। तस्य करते एतद महत्वपूर्ण यतः छात्रा है, तो शिक्षक के लिए क्या आवश्यक है, ठीक है। तो देखिए जो ऑप्शन डी है स्वयं प्रश्नान पृच्छन्तु, मतलब जो छात्रा होता है अगर वो खुद प्रश्न पूछे, स्वयं प्रश्न पूछे, तो ये क्या होगा, सबसे लिए सबसे ज्यादा आवश्यक है। देखो एक बात ध्यान रख लो, अगर मान लीजिए टीचर पढ़ा रहा है और बच्चा क्वेश्चन नहीं पूछ रहा, तो समझ लो बच्चे का पढ़ने में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है, बच्चे की बिल्कुल भी रुचि नहीं है। और बच्चे की रुचि होना सबसे पहले बहुत जरूरी है। अगर बच्चा रुचि नहीं लेगा, भाई आप लोग भी तो जब तक रुचि नहीं लोगे, पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं लोगे, आपको पता नहीं चलेगा मेरा भविष्य आगे इसी चीज़ से बनेगा, ठीक है, जो मैं पढ़ रहा हूँ, तो कुछ पढ़ पाओगे आप, कितने आपके पीछे दौड़ ले नहीं पढ़ पाएंगे। तो इसलिए इंटरेस्ट लेना बहुत जरूरी है, रुचि लेना बहुत जरूरी है। बच्चा रुचि लेगा तो बच्चा क्वेश्चन भी पूछेगा, और अगर खुद क्वेश्चन पूछेगा तो सबसे इफेक्टिव तरीका होगा जब बच्चा खुद क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। तो आंसर इसमें आपका डी सही हो जाएगा, जब बच्चा खुद क्वेश्चन पूछे। अगर बात हो जाए कि भाई खाली पाठ्य पुस्तक के उत्तर लिख दे, ये ऑप्शन आपका हमेशा गलत होगा, भाई खाली जो बुक के अंदर जो आंसर दिए उनको लिख देना, ठीक है। या खाली शिक्षक प्रश्नान प्रश्नान ध्यानेन शृण्वन्तु, मतलब शिक्षकों के जो जो क्वेश्चन पूछता है उनको बस ध्यान से सुने। ध्यान से सुन के क्या करेगा बच्चा, जब तक बच्चों को समझ में नहीं आएगा तो शिक्षक को सुन के क्या करेगा, इसका मतलब बोरिंग चीज पढ़ा रहा है टीचर, ठीक है। तो ये तो टीचर के लिए एक गलत बात है कि भाई बच्चा आपको समझ ही नहीं पा रहा है, खाली आपको सुनना है, ठीक है। या चाहे पुस्तक के उत्तर को लिख दो, तो ये भी आपके ऑप्शन जो होते हैं बिल्कुल गलत होते हैं, इनको देखते हैं आप गलत काट दिया करो, ठीक है। इसलिए बच्चे का एक्टिव होना, सक्रिय होना बहुत जरूरी है और उसका रुचि होना बहुत जरूरी है। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पर, जो आपकी हिंदी और संस्कृत होती है मोस्टली कॉमन होती है, ठीक है। तो अगर इनको आप समझोगे ना, इनको ऑप्शन को भी आप डिटेल में समझोगे तो आप पेडागोजी में, मैं यकीन दिलाता हूँ आपको, पेडागोजी में आप चौदह पंद्रह तक नंबर ला सकते हो दोनों के अंदर ही, ठीक है। लेकिन आप समझ कर करोगे, आप रट्टा लगा कर नहीं करोगे। नेक्स्ट आपका भारतीय छात्रस्य कस्याः शिक्षणाय महती आवश्यकता अस्ति, कि भारतीय छात्र के शिक्षण में किसकी आवश्यकता ज्यादा है, ठीक है, महती आवश्यकता किसकी ज्यादा आवश्यकता है। तो देखिए सबसे ज्यादा जो आवश्यकता होती है वो मातृभाषा की होती है। एक नंबर का आपका कंफर्म आता है या दो नंबर का भी आपका आ जाएगा, क्योंकि आपकी दोनों लैंग्वेज में पूछा जाता है मातृभाषा से संबंधित।
देखो जब भी मातृभाषा की बात आ जाएगी, ठीक है, तो समझ लेना मातृभाषा किसी बच्चे के विकास के लिए बहुत जरूरी होती है, क्योंकि बच्चा शुरू में अपनी मातृभाषा में ही सारी चीजें समझता है, उसी के अंदर अपना आंसर देता है। अगर टीचर ने मातृभाषा को ही दबा दिया तो समझ लो बच्चे का वही हीन भावना आ जाएगी और बच्चे का विकास भी उस तरीके से नहीं हो पाएगा। तो एज ए गुड टीचर, और गुड टीचर नहीं भी हो तो भी आपको मातृभाषा को हमेशा प्रमोट करना है बच्चे की, ज़्यादा से ज़्यादा अवसर देने हैं बच्चों को कि अपनी मातृभाषा में ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करो, ज़्यादा से ज़्यादा उसका आंसर करो, ठीक है। जब बड़ा हो जाएगा तो दूसरी सीख लेगा, लेकिन मातृभाषा इतनी महत्वपूर्ण होती है, अति महत्वपूर्ण आप इसको लिख सकते हो, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है बच्चे के विकास के लिए। और ये क्वेश्चन आपका सीटेट के एग्जाम में देखना जरूर पूछा जाता है और पूछा जाएगा भी। तो आंसर इसमें आपका क्या हो जाएगा, फर्स्ट सही हो जाएगा, ठीक है। इसमें पूछा महती आवश्यकता, सबसे ज्यादा किसकी आवश्यकता होती है, प्रदेश की भाषा की नहीं हो सकती, आंग्लों की नहीं हो सकती, ठीक है। इस तरीके के ऑप्शन आपके वैसे ही गलत हो जाएंगे, मातृभाषा होगी। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट आपका भाषा अर्जनेन संबंधम अस्ति। इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि भाषा अर्जन का संबंध किससे है। देखिए एक तो होता है भाषा अर्जन, एक होता है भाषा अधिगम। बेसिकली भाषा अर्जन वो होता है जहां पर बच्चा प्राकृतिक रूप से किसी भाषा को सीख लेता है। जैसे अब मैं हिंदी बोल रहा हूँ तो हिंदी बोलने के लिए मुझे किसी की आवश्यकता ही नहीं पड़ी। जब मैं छोटा सा था तो मैंने अपने घर परिवार में मम्मी पापा बहन भाई, अपना जो आस पड़ोस का माहौल है, रिश्तेदार है, उनकी भाषा को मैंने क्या किया, अनुकरण किया, मतलब उनको कॉपी किया, उनको देख देख के ही तो मैं सीख गया। तो कहने का मतलब जब भाषा को प्राकृतिक रूप से सीखा जाता है तो होता है भाषा अर्जन। और जब भाषा को सीखने के लिए मान लीजिए मुझे इंग्लिश सीखनी है तो भाई इंग्लिश सीखने के लिए मुझे एक इंग्लिश का टीचर भी चाहिए, इंग्लिश सीखने के लिए इंग्लिश की बुक चाहिए, इंग्लिश के रूल्स याद करने पड़ेंगे मुझे। तो जहां पर दूसरी भाषा को सीखने के लिए मुझे संसाधनों की जरूरत पड़े तो होती है आपकी भाषा अधिगम, ठीक है। चाहे तो आप लिख सकते हो किसी, क्योंकि भाषा अर्जन या अधिगम में से कोई सा ना कोई सा एक नंबर का क्वेश्चन है एग्जामिनर आपसे पूछ लेता है। तो जो आंसर आपका सही हो जाएगा इसमें आंसर सेकंड सही है कि सहज रूप से जब अधिग्रहण करता है सीख लेता है, ठीक है, सहज रूप से सीखी जाती है भाषा अर्जन के अंदर। और जो भाषा अधिगम होता है वो थोड़ा जटिलता पूर्वक सीखा जाता है, ठीक है। जैसे मैंने हिंदी की जगह अगर मैं इंग्लिश सीखूंगा तो भाई थोड़ा प्रॉब्लम तो आएगी ना मुझे सीखने में। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और जैसे ये ऑप्शन होते हैं ना आपके, जैसे कंठस्थीकरण यानी कंठस्थ द्वारा या व्याकरण, इस तरीके का ऑप्शन आपको कहीं भी मिल जाए ना ऑप्शन के अंदर, चाहे कोई भी लैंग्वेज आप कर रहे हो, इनको देखते गलत काट देना है, कभी आपके आंसर सही नहीं हो सकते, ठीक है। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इन ऑप्शन पर भी विशेष ध्यान दिया करो, यहाँ से आपको मान लीजिए क्वेश्चन समझ में नहीं आया सीटेट का तो आप ऑप्शन के थ्रू आंसर निकाल सकते हो, इतना मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ। नेक्स्ट आपका प्रथम कक्षाया है छात्राणाम करते भाषाया है पठनार्थम अधोलिखितेषु कतमय विषय योग्यतम भवते। कहने का मतलब है कि पहली कक्षा के छात्रों को भाषा पठन पाठन करी, भाषा पठन कार्य में कौन सा विषय सबसे योग्य होगा वो आपको बताना है। भाई मेरा विश्व, मेरा देश, परिवहन का या मेरा परिवार का। देखो अगर बात करें प्राइमरी लेवल के बच्चे की, और क्वेश्चन में तो पहला ही दिया हुआ है कि क्लास फर्स्ट का बच्चा है। अब क्लास का फर्स्ट का बच्चा जो होता है कितना छोटा होता है, बेचारा छः साल का होता है, ना तो उसे विश्व के बारे में पता, ना उसे देश के बारे में पता, ना परिवहन के बारे में पता, उसे तो बस इतना पता है मेरा परिवार, मेरे मम्मी, मेरे पापा, मेरा भाई बहन, बस इतना उसे पता है। तो अगर आप छोटे बच्चों को कोई चीज़ करा रहे हो, कोई सब्जेक्ट दे रहे हो या फिर कोई आप उसको विषय दे रहे हो, तो उसके परिवार से बढ़िया कोई सब्जेक्ट नहीं रहेगा उसके लिए। तो आंसर इसमें आपका जो सही हो जाएगा वो सही हो जाएगा डी, कि मम परिवार है, मेरा परिवार। ये क्वेश्चन आपका दूसरे सब्जेक्ट में भी पूछा गया है, ठीक है, और लैंग्वेज में भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था काफी आपका। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट आपका प्रत्येक भाषा या है लिपि है वर्तते इयम उक्ति। ये क्वेश्चन आपका हिंदी में भी कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है, और आपकी दूसरी लैंग्वेज में भी आया है कि कहने का मतलब है प्रत्येक भाषा की अपनी लिपि होती है। ये क्या ये सही है? बिल्कुल सही है भाई। जितनी भी लैंग्वेज होती है उनकी हर किसी की अपनी एक कोई ना कोई लिपि होती है। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे हिंदी की अपनी लिपि क्या है, देवनागरी लिपि है, ठीक है। जितनी भी आपकी लिपि होगी उनकी भाषा होगी, उनकी कोई ना कोई लिपि होगी। तो ये कथन बिल्कुल सत्य है। ये आपका हिंदी में भी पूछा गया, आपका संस्कृत में भी आ गया, बाकी अदर लैंग्वेज में भी देखने को मिलेगा। इस क्वेश्चन को ध्यान से कर लेना। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट आपका चोमस्की मतानुसारम, कि चोमस्की के अकॉर्डिंग मनुष्य है जन्मगत भाषा ग्रहण साधनम, यानी मनुष्य जन्मगत भाषा ग्रहण साधन करते हैं धारयन्ति येन तेषु उत्पद्यते। कहने का मतलब है कि जिससे उनमें क्या उत्पन्न होता है, क्या उत्पन्न होता है, वो होता है आपका डी साधारण व्याकरणम। देखो जब नोआम चोमस्की की बात आ जाएगी, बहुत ही महत्वपूर्ण आपका, आपकी लैंग्वेज में पूछा जाता है, दोनों ही लैंग्वेज में, ठीक है, संस्कृत में भी आ गया आपका। नोआम चोमस्की बोलते थे कि भाई बच्चों में सीखने की जन्मजात क्षमता होती है कोई भी भाषा को। जैसे वही वाला एग्जाम्पल मैं आपको लूँ, जैसे मैं हिंदी बोलता हूँ, भाई हिंदी में ही तो मैं बोल रहा हूँ, तो हिंदी मुझे सीखने के लिए जरूरत पड़ी किसी चीज़ की? नहीं जरूरत पड़ी। जो ऊपर अभी आपको भाषा अर्जन में सिखाया, तो हिंदी सीखने के लिए किसी की जरूरत नहीं पड़ी, मैं अपने आप ही अपने परिवेश से सीख गया। यानी या फिर मेरे अंदर कोई ऐसी, मेरे अंदर कोई ऐसा डिवाइस था या फिर ऐसी कोई कैपेबिलिटी, कोई, कोई क्षमता थी, बस मैं अपने आप ही सीख गया। वही बात तो चोमस्की कहते थे कि बच्चों में सीखने की, जो भाषा सीखने की जन्मजात क्षमता होती है उसको जरूरत नहीं है, ठीक है। तो उसी के अकॉर्डिंग जो टर्म्स आती है, साधारण व्याकरण बोल देते हैं, सार्वभौमिक व्याकरण बोल देते हैं, इंग्लिश के अंदर यूनिवर्सल ग्रामर के नाम से बोल देते हैं। लेकिन नोआम चोमस्की का क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा, एक नंबर की गारंटी मैं आपको लेता हूं, बाकी दो हो जाए वो अलग बात है, ठीक है। तो इनको सही से कर लेना नोआम चोमस्की को। आंसर इसमें आपका हो जाएगा डी, जो ये मानते थे कि भाषा में सीखने की, भाषा सीखने की बच्चे में जन्मजात क्षमता होती है। तो फ्रेंड्स ये वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर थे जो मैंने आज की वीडियो में बताया है। जिसके बाद वीडियो आएगी, नेक्स्ट वीडियो आएगी, उसमें आपको ऐसी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर मैं आपको दूंगा, जिससे मैं आपके जितने भी पेडागोजी के क्वेश्चन आंसर है संस्कृत के, उन सभी को मैं कंप्लीट करा दूंगा इस सीरीज के थ्रू, ठीक है। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और सारा कंटेंट एक साथ चाहिए तो मेरा नंबर दिया हुआ है, इस पर आप मैसेज कर सकते हो। सीटेट टाइप का पास नहीं, बहुत अच्छे नंबर से पास कराना है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.